हेलो एन वल्कम बैक टू माई चैनल आज हम आपको ये डिजाइनर बैक नेक बनाना बताएंगे तो मैंने ब्लाउस की कटिंग 34 चेस्ट के अकॉर्डिंग कर ली है नेक की लेंथ लेंगे आंसे 10 इंच और नेक मिट लेंगे सारे 3 इंच आप 3 इंच भी ले सकते हैं एड इसे एक बॉक्स बना लेंगे बॉक्स बनाने के पाद दूसरा निशान यहां से 4 इंच पर लगाएंगे और इस निशान को डेरी अंतर की तरफ लेंगे और एक मटका गला का शेथ देंगे तो शेफ देने के बाद इसकी कटिंग कर लेंगे और जो ही वेस्ट पार्ट निक लेगा इसे फेटता नहीं है इसे से हमें बाद में इसकी डिलाइन कटिंग करने है तो नेक कटिंग गरने के बाद हमें अस्तर और मेन फैब्रिक दोनों की सीधी साइट को अंदर की तरफ रखना है नेक पर और नीचे की तरफ सिलाई लगानी है तो पहली सिलाई हम यहां से यहां तक की लगाएंगे और दूसरी सिलाई यहां पर लगाएंगे तो हमने सिलाई लगा लिए है इसके एक्स्टर मार्जिन को कट कर लेंगे और पूरे नेक पर छोटे छोटे कट लगा देंगे और इसे अंदर की तरफ पलट लेंगे पलटने के बाद इसके उपर फिनिशिंग की सिलाई लगा देंगे तो हमने इसके उपर फिनिशिंग की सिलाई लगा दी है और जो हमारा ये वाला पार्ट था अब इससे हमें डिजाइन कटिंग करनी है तो इससे एक बड़ा पीस का अस्तर लेंगे और इसे डबल फोल्ड में रखेंगे इसके उपर ये वाला पार्ट डबल फोल्ड में रखेंगे इस तरीके से और इसके बराबर में निशान लगा लेंगे बराबर में निशान लगाने के बाद इस निशान से डेड़ डेड़ इंच दूर पर दूसरा निशान लगाएंगे और सारे निशान को मिला लेंगे और अब इसकी कटिंग कर लेंगे तो हमने इसकी कटिंग कर ली है और हमारे पास यह गोल्डन कलर का फैब्रिक है इसे इसके साथ अटैच कर लेंगे चारो तरफ से तो हमने इसे अटैच करके आईरन कर लिया है और यहां से हमने हाफ आफ इंच मार्जन छोड़ा है इसमें कट लगा देंगे और इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे आप चाहें तो बुकरम भी यूज़ कर सकते हैं कर सकते हैं तो हमने सिलाई लगा ली है और अब हम जैसे ब्लाउज में लगाने के लिए डोरी पलटते हैं उसी तरह हमने चौड़ी डोरी ली है और इससे लगभग 2-2 इंच पर कट कर लेंगे और अब इसे इस तरीकी से इसमें अटाच करेंगे तो एक सिलाई हम इस तरफ लगाएंगे और दूसरी सिलाई दूसरी तरफ लगाएंगे तो इस तरीकी से अटाच कर पे जाएंगे जैसे हम ब्लाउस में लगाने के लिए डोरी सिलाई करके पलटते हैं सुई थागे की हल्प से उसी तरीकी से हमने ये चौड़ी डोरी पलट कर रखी है तो इसे इस तरीकी से अटाच कर लेंगे तो हमने इसे अटाच कर लिया है एक तरफ से अब दूसरी तरफ से हम सिलाई लगा कर इसे दूसरी तरफ से भी अटाच कर लेंगे कर दो हम अटाच कर लेंगे तो हमने इसे दूसरे तरफ से भी अटैच कर लिया है अब जो हमारा ये एक्स्ट्रा मार्जन है इसे कट कर लेंगे दोनों तरफ से तो हमने इसके एक्स्ट्रा मार्जन को कट कर दिया है अब हमने जो नेक रेड़ी किया था वो वाला पार्ट लेंगे और इसके साथ इसे रखकर एक सिलाई लगा कर अटैच कर लेंगे तो इस तरीके से सेट करके रखेंगे और यहां पर सिलाई लगा लेंगे तो हमने इसे अटैच कर लिया है इस तरीके से अब हम गोल्डन फैब्रिक में से दो इंच की यह स्कुएर पीस कट करेंगे तो अब इसे इस तरीके से मोडेंगे और डिजाइन बनाएंगे और इस पर सिलाई लगाते जाएंगे तो इसी तरीके से बनाकर इसे बीच से कट कर लेंगे और जो इसका एक्स्टर मार्जन है इसे भी कट कर लेंगे और पूरे फैब्रिक से इसी तरीके से बना लेंगे और इसे यहां पर रखेंगे इस तरीके से रखते जाएंगे और इसके उपर से सिलाई लगाते जाएंगे तो इसी तरीके से हम पूरे प्लाउस में अटाच कर लेंगे तो हमने इसे पूरे ब्लाउस में बना लिया है अब हम उरे प्ट्टी लेंगे और इससे ब्लाउस का नेक रेडी करेंगे तो हम कौटर इंच के मार्जन से पूरे नेक पर इस उरे प्ट्टी को सिल लेंगे तो हम इससे पाइपन बना लेंगे और यह वाली लेस यहां पर अटाच कर लेंगे हमने पाइपन बना ली है और यह लेस यह अटाच कर ली है और यह इस तरीके से डिजाइन भी बना ली है इस पर मोती लगा दिये है तो सुई धागे की हेल्प से इसे इस तरीके से डिजाइन बनाएंगे और इसकी उपर एक मोती लगाएंगे तो इसी तरीके से हमने पूरे ब्लाउज में गिया है तो हमारा ये बैक का पार्ट बनकर रेडी हो चुका है बस इसमें डोरी और लटकन लगाना बाकी है तो हमने ये डोरी लटकन पहले से रेडी करके खा है इसे हम यहाँ पर अटाच कर लेंगे और हमारा ये बैक नेक बनकर रेडी हो जाएगा तो अगर आपको आजकर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दे और में ये चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दे थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग